जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा american micronic कंपनी के 36 लीटर OTG oven का फुल्ली डिटेल्ड रिव्यू। मैं आपको इसके बिल्ड क्वालिटी से लेकर फीचर्स तक सब कुछ बताऊंगा, साथ ही इसमें आप क्या क्या कुक कर सकते हैं और इसके साथ में कौन कौन सी एक्सेसरीज मिलती है वो सब भी देखेंगे। और सबसे मेन सवाल, आपको क्यों इस OTG oven को कंसिडर करना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। एंड यस, इस OTG की डिस्काउंट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस तरह की पैकेजिंग में आता है और प्रोडक्ट जो है दो बॉक्सेस में आता है। ये आउटर बॉक्स है अच्छी प्रोटेक्शन के लिए। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। कुछ इस तरह का आपको ओरिजिनल बॉक्स मिलता है और ऐसा हमारा OTG दिखता है, फोर नॉब्स के साथ 36 litre model with powerful heaters. इस OTG में आप क्या क्या कर सकते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दी गई है, जैसे bake, grill, roast and toast, ये सब कुछ आप इसमें ईजिली कर सकते हैं। उसके अलावा इसके फीचर्स भी आपको बॉक्स पर ही हाईलाइट करके दिए गए हैं। चलिए इसे ओपन करते हैं। सबसे पहले बॉक्स में आपको OTG का यूज़र मैनुअल मिलता है जिसमें सारी डिटेल्स दी गई है। यह है वारंटी कार्ड और हाँ, इस पर आपको एक साल की वारंटी मिलती है। इसके अलावा आपको इसके साथ कुछ ऐसी एक्सेसरीज मिलती है जिसका यूज़ हम आगे देखेंगे और आपको ऐसा मेन यूनिट यानी OTG मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसके डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की। आप देख सकते हैं लुक वाइज ये काफ़ी प्रीमियम लगता है एंड मैट फिनिश के साथ में आता है। इसमें आपको क्रोम फिनिश के कंट्रोल नॉब्स, डोर हैंडल मिलता है जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं। यहाँ पर american micronic की ब्रांडिंग मिलती है। Now build quality भी आपको काफ़ी शानदार मिलती है। 7.5 kg का इसका वेट है, फुल्ली मेटेलिक बॉडी है जो कि रस्ट फ्री भी रहती है। इसके साइड में और ऊपर में आपको ऐसे एयर वेंट्स मिलते हैं क्योंकि इसके अंदर आपको कन्वेक्शन फैन दिया गया है प्रॉपर हीटिंग के लिए। और पीछे से ये कुछ ऐसा दिखता है। इसकी बॉडी की फिनिशिंग आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। एक बड़ा और स्ट्रॉन्ग हैंडल आपको दिया गया है और इसके डोर पर आपको टफ एंड ग्लास लगा हुआ मिलता है जिस पर कोई प्रिंट नहीं है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है जिससे आप आसानी से अंदर देख सकते हैं। यूजुअली बाकी OTGs के डोर पर प्रिंट दी होती है। और इस ग्लास डोर की एक और खास बात यह है कि इसमें आपको डबल ग्लास लगा हुआ मिलता है, एक इनर साइड और एक आउटर साइड। नॉर्मल OTGs में बस सिंगल ग्लास ही होता है, सो ये डबल लेयर सेफ्टी के हिसाब से काफ़ी अच्छी बात है जिससे ये बाहर से गर्म नहीं होगा। जैसे कि मैंने पहले बताया, ये 36 लीटर का मॉडल है जो कि 5 मेंबर्स के लिए परफेक्ट रहेगा। दोस्तों OTG के अंदर आपको 6 हीटिंग एलिमेंट्स यानी रॉड्स मिलते हैं, तीन नीचे और तीन ऊपर। बाकी OTGs में आपको चार ही एलिमेंट्स मिलते हैं। ऑल्सो इस ओवन के रॉड्स नीचे और ऊपर के फर्स्ट वाले 400 वैट्स के हैं, बाकी पीछे के 3 300 वैट्स के, यानी टोटल 2000 वैट्स के रॉड्स है। यानी कि आप इसमें काफ़ी फास्ट कुकिंग कर पाएंगे, जो काफ़ी बढ़िया बात है। सभी स्टेनलेस स्टील के मिलते हैं। नॉर्मल OTG में आपको माइल्ड स्टील से बने मिलते हैं जो कुछ ही सालों में जल जाते हैं, बट स्टेनलेस स्टील वाले के लिए आपको 10 साल तक तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें दोनों साइड्स पर आपको सेक्शंस दिए गए हैं जहां पर आप जो ट्रे और रैक है उसे प्लेस कर सकते हैं। उसके बाद साइड में आपको एक कन्वेक्शन फैन लगा मिलता है जो पूरे ओवन में इवनली हीट डिस्ट्रीब्यूट करता है। इनर साइड में आपको ग्रिड पैटर्न बना मिलता है जो अच्छी हीट सर्कुलेशन में मदद करता है। उसके बाद इसमें आपको एक लाइट भी दिया गया है ताकि आप बाहर से देख पाए कि कुकिंग कैसी हो रही है।
अब दोस्तों इस OTG की सबसे शानदार बात, इसके बढ़िया फीचर्स। सबसे पहले तो आपको फोर नॉब्स मिलते हैं इसमें, लेकिन जनरली बाकी ओवन्स में तीन ही होते हैं, बट इसमें चार है, जिनकी बिल्ड क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। क्रोम फिनिश के साथ सारे मैकेनिकल कंट्रोल्स है, बट इसमें फोर नॉब्स क्यों है? क्योंकि इसमें डबल थर्मोस्टेट है और इसीलिए इस OTG के नीचे के और ऊपर के हीटिंग एलिमेंट का टेम्परेचर आप इंडिविजुअली कंट्रोल कर पाएंगे। सबसे पहले अपर हीटर को आप इस फर्स्ट वाले डायल से कंट्रोल कर पाएंगे और लोअर हीटर के लिए ये वाला नॉब है। और इसकी स्पेशल बात यह है कि इसमें आप दोनों नॉब से 250 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर सेट कर सकते हो, जिससे काफ़ी फास्ट ये कुकिंग करेगा। अब ये जो सेकंड नॉब है, ये वाला है फंक्शन नॉब, मतलब इससे आप फंक्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप ऊपर के हीटिंग एलिमेंट्स को ऑन रख सकते हैं, यहाँ से नीचे के हीटिंग एलिमेंट्स को ऑन रख सकते हैं और यहाँ से दोनों को ही ऑन रख सकते हैं। ऑल्सो यहाँ से दोनों हीटिंग एलिमेंट्स और कन्वेक्शन फैन को ऑन रख सकते हैं और यहाँ से दोनों heating elements plus convection fan और रोटेशन रैक को भी ऑन रख सकते हैं। ये लास्ट वाला फंक्शन आप एक होल चिकन ग्रिल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में ये है टाइमर नॉब, इसको ऑन करने से हीटर ऑन हो जाता है और इससे आप अप टू 120 मिनट्स का टाइमर लगा सकते हैं, जो काफ़ी बढ़िया बात है क्योंकि बाकी OTGs में आपको इससे कम का ही टाइमर मिलता है। ऑल्सो इसमें आपको स्टे ऑन मोड भी मिलता है कुछ भी ज़्यादा समय के लिए कुक करने के लिए, जिसे आपको मैन्युअली ऑफ करना होगा। जितना भी टाइमर आपने सेट किया हो वो खत्म हो जाने पर ये ऑटोमेटिकली he of हो जाता है और एक बेल की आवाज़ भी आपको आएगी। और हाँ, इसे यूज़ करने के लिए आपको 16 एम्पियर का प्लग मिलता है, जिसे आपको 16 एम्पियर के पावर सॉकेट में कनेक्ट करना है और इसका जो कॉर्ड है वो वन मीटर लंबा है। अब बात करते हैं एक्सेसरीज की। तो इसमें सबसे पहले हमें एक ऐसी क्रम ट्रे मिलती है जिसे आपको सबसे नीचे प्लेस करना होगा। कुकिंग करते वक्त जो भी एक्स्ट्रा फूड गिरेगा वो इसके ऊपर ही गिरेगा और इसे आप बाहर निकाल कर साफ कर सकते हैं। इसके साथ आपको एक बेकिंग ट्रे मिलता है और इसे आप इस तरह से फिट कर सकते हैं अलग-अलग हाइट पर। इस पर आप पिज़्ज़ा, केक एंड कुकीज़ वगैरह बेक कर सकते हैं। खाना पक जाने के बाद OTG में रखी ये ट्रे काफ़ी गर्म हो जाती है, तो उसे सेफली बाहर निकालने के लिए आपको एक ऐसा टूल मिलता है जिससे आप कुछ इस तरह से रैक को बाहर निकाल सकते हैं। ऑल्सो इसमें आपको एक वायर रैक मिलती है स्टेनलेस स्टील की, जिस पर भी आप ब्रेड टोस्ट वगैरह कर सकते हैं या चिकन रोस्ट वगैरह इजीली बना सकते हैं। नेक्स्ट है ये रोटेसरी रॉड। अगर आप रोटेसरी मोड सिलेक्ट करेंगे और इस रॉड को अंदर लगाओगे तो ये रॉड रोटेट होती है। इसमें आप चिकन, फिश या पनीर टिक्का इन सभी चीज़ों को बना सकते हैं। इसे आपको इस तरह से प्लेस कर देना है और ऑन करने पर ये रोटेट होते रहता है। अब आपको एक इस तरह का टूल मिलेगा जिसकी हेल्प से आप रोटेसरी रॉड को इजीली अंदर प्लेस कर सकते हैं और सेफली बाहर निकाल सकते हैं। Now oven को फर्स्ट टाइम यूज़ करते वक्त 200 डिग्री पर 15 मिनट्स के लिए ड्राई बेक करें ताकि हीटर पर लगी जो प्रोटेक्टिव फिल्म है वो रिमूव हो जाए। अब मैंने ये रॉ पिज़्ज़ा को रेडी कर लिया है। अब इसे हम प्री हीटेड OTG में रखेंगे 200 डिग्री सेल्सियस पर 10 टू 15 मिनट्स के लिए।
नाउ आप देख सकते हैं हमारा पिज़्ज़ा बन चुका है, काफ़ी अच्छे से ये कुक हुआ है एंड काफ़ी टेस्टी भी लग रहा है। ऐसे ही आप इसमें बहुत सारी डिशेस घर में ही बना सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी सवाल, आपको क्यों इस ओवन को लेना चाहिए? सबसे पहले डबल लेयर्ड टफन ग्लास मिलता है और दो एक्स्ट्रा हीटिंग एलिमेंट्स मिलते हैं। ऑल्सो आप हीटिंग रॉड्स को इंडिविजुअली कंट्रोल कर सकते हैं। 250 डिग्री सेल्सियस तक हाईएस्ट टेम्परेचर सेट कर सकते हैं फॉर फास्ट कुकिंग और 120 मिनट्स तक टाइमर सेट कर सकते हैं। एक साल की वारंटी है और सारी एक्सेसरीज भी मिलती है। और क्या चाहिए आपको? एंड इन सभी यूनिक फीचर्स के बावजूद भी इसकी प्राइस आपको ऑलमोस्ट हाफ देखने को मिलती है, दैट इज अराउंड 6900 अगर आप पॉपुलर ब्रांड्स से कंपेयर करें तो। बहुत शानदार OTG है दोस्तों, डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। डिस्काउंटेड लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है।